नमस्कार मैं हूँ रंजीत जहाँ और आप देख रहे हैं न्यूज पियार विहार केबिनेट का फाइनली विस्तार तो हो चुका है बिभागों का भी वटवारा हो चुका है लेकिन इसके साथ ही अब एक बार फिर से कयासों का दोड शुरू हो गया है कि आखिर विधान परिशत में खाली सीटों को कब भरा जाएगा आपको हम जानकारी दे देते हैं कि कुल सोला सीटे अभी बिहार विधान परिशत में खाली हैं जिसमें से बार राजपाल कोटे से भरी जानी है और चार अस्तानिय प्राधिकार कोटे से भरी जानी है तो सबसे बड़ी चर्चा जिस पर हो रही है वह है राजपाल कोटे की सीटों पर कब फैसला लिया जाएगा आखिर मुख्यमंत्री इतना डिले क्यों कर रहे हैं वह नामों की सुची तयार करके राजपाल को क्यों नहीं भेज रहे हैं आपको बता दें कि यह राजपाल कोटे की जícia हैं व्यारभिधानप कडिशनमे जो खाली हूई है जिर्फन कार नाफिकरा राजपाल के दौरा वह आज ध्र नहीं करीव-करीव करीव साल भीष साल से खाली पड़ी हूई है क्योंकि दो सीटे एक बक्त में खाली हुई थी जब लोगसभा चुना हुआ था उसमें राजीव रंजन सिंग और ललन सिंग और पशुपती कुमार पारस दोनों सांसत बन गए थे तो वह सीटे खाली हुई थी उसके बाद जो हैं बाकी सीटे जो बचती हैं वह तमाम सीटे मई में जा करके 2020 में खाली हो गई थी तो यह पूरे कुल मिला करके 12 सिटे जिसमें से ऐसे चर्चाएं थी कि जल्द ही इस पर फैसला कर रिया जाएगा और बिहार केबिनेट में जो नहीं सरकार बनी तब बिहार केबिनेट के विश्तार से पहले राज़पाल कोटे पर लोकडाउन लगा तो बिहार में भी लोकडाउन लगा था और इसको करके तमांत्रा के चुना प्रकडियां को टाल दिया गया था चुना आयोग ने कहा था कि फिलाल कोई फैसला नहीं लिया जाएगा और राजपाल ने भी इसे टालने के लिए वो तयान हो गया तो कुल मि नितिश कुमार बिहार विधान सभाद चुनाव का इंतिजार करना है क्योंकि 12 सीटे हैं और विधान परिशद में हर दल चाहता है कि उनकी भागीदारी मजबूत हो ऐसे में अगर मागटवन्दन के सरकार बनती तो वो अपने मर्मर्जी के नेताओं को चुन करके वो अपने मन के ही लोगों को बिहार में जो नेता लोग होते हैं उनी को चुन करके उनी की सुची बना करके भेज़ दी जाती है जिस पर राजपाल मुहर लगा देते हैं अब यह आपको पूरा हिसाब किता बता देंगे कि 12 सीटों पर कोटे में कितना जाएगा यह पहले से तै कर लिया गया है कि 6-6 सीटे जो है वो बाटे जाएंगे 6 बीएपी के हिस्से में 6 जेडियू के हिस्से में चुकी सरकार तो इंडिये की है ऐसे में 6-6 सीटों का बट बारा भी एक बीच बिवाद का मुद्दा बना हुआ था आखिर इस पर भी फैशला हो तब बिहार केबिनेट का विश्तार करेंगे तो राजपाल कोटे का मनुनेंत हो नहीं सका था लेकिन इस बात पर शाहमती बन गई कि जो है 12 सीटों पर 6-6 का फर्मूला ते होगा चे बीजेपी के कोटे में चे जेडियू के कोटे में आपको यह भी जानकारी मुझे मज़े देता हूँ आपको कि जो 12 में से 2 सीटे तो समझे कि फिक्स हैं क्योंकि अशोक चौधरी और जनक राम ये दोनों बिहार केबिजट के सदस बन चुके हैं मंत्री मंदल में नहीं परिशद में जाना एमेल सी बनना तर है तो राजपाल कोटे में जो 12 सीटे हैं उसमें से दो तो इन लोगों के नाम हो गई अशोक चौधरी जेडियू से आते हैं और जनक राम को हाली में मंत्री मंदल में जगा मिली है विश्तार के दोरान तो वह बीजेपी से आते हैं इ अभी स्वरूप कैसा है उस स्वरूप को समझी कि इसमें 75 सीटे होती हैं बिहार विधान परिशद में जिसमें से सत्ताइज जो है बिहार विधान सभाग कोटे से भरी जाती है वहीं 24 MLC की भरती जो है इसमें अस्थानिय प्राजिकार कोटा से की जाती है उसके बाद 6 MLC कोटा से 6 MLC असनतक कोटा से होते हैं 12 MLC राजपाल कोटे से होते हैं या expert का पूरा का पूरा अवे हिसाब की अवि हही है अभी कुल अखर के मैं ने बताया आपको 16 सीटे खाली है बियार बिधान परिशद में 16 MLC बनाया जा सकते हैं चार अस्थाने प्रादिकार कोटे से आएंगे और 12 राजपाल कोटे से लेकिन इस वक्त जो चर्चा है वह है राजपाल कोटे की जो संभावित कुछी की हम बात कर लें आपको पता होगा कि सुसिल कुमार मोदी और बिनोद नरायन जहा के राज चले जाने पर दो सीटें खाली हुई थी उस पर अब जो उसकी भरति की जा चुकी है उसमें से एक मुकेश सेहनी को मिला है और एक जो सीट है वह है फिर जो गया हुआ है बिजबी के ही कोटे में गया है शाहनवाज हुसाइन के कोट करने के बाद वह मान भी गए थे और मुकेश सेहनी फिर वह तयार हो गए मलसी बनने के लिए जो दो उप्चुनाव की सीटें खाली हुई थी उस पर यानि सुसिल कुमार मोदी और बिनोद नरायन जहा बिजायक बन गये हैं सुसिल मोदी राजस्वा भेज दिये गये हैं इसे में दोनों सीटें खाली हुई थी इस पर बाड़ी बाड़ी से यानि बीजेपी के ही और बीजेपी ने एकोमोडेट किया वियाइपी को दिया एक मुकेश सेहनी एक शानवार उसेन को यह सीटें मिल गी अब बात करते हैं अभी जो मैंने हिसाब किता बताया 12 में उसक उसरेबाद या जर्चा है प्रदेश महासर्चीव सुसील चोदरी की चर्चा है उसके बाद बादपा की उपाद्यक्ष बेवी कुमारी की अध्या जांणि बैवी कुमारी उसके बाद मुझैपरपुर पर नजटिकी हुई है लोगों की क्यों कि मुझवपरपूर को कोई रिप्रजेंटेशन नहीं मिला है एसे में यटकर लेक्तेज हैं क्या बिहार विधान परिशत में जो यह सीटे बाड़ी जाएंगी उसमें मुझवपरपूर का रिप्रजेंटेशन होगा कि नहीं तो इसी बज़ा से बेवी कुमारी पुर्व नगर विकास मंत्री रहा चुके हैं बिहार सरकार में सबसे अमीर भाजपा नेता माने जाते हैं बिहार के और उन्हें इस बाड़ी अंतर से बहुत कम अंतर से वह कॉंग्रिस के हाथों चुनाव हार चुके हैं तो ऐसे में उम्मीद जताय जा रही है कि ऐसे मोट सारे आप में यह तमाम तराके जो नाम चल रहे हैं इनका फिर्ष मैं बता दूं आपको आपको जनकरां सुसील चोधरी बेवी कुमारी औं अनिल सरमा राजिस बर 더żप इसके अलावा जैनाच इन तमाम लोगों के नावों की चर्चा है लेकिन पांची सीटें भरी जाएंगी तो इसमें से आप ये तैम मानिए कि जनक राम तो तय हैं तो बागी जो पांची पर जो चर्चा है वह सुसील चोधरी बेवी कुमारी अनिल सर्मा सुरेश सर्मा राजिस्वर्मा का नाम जोरों से संभावित सुचि में चल रही है तो हो सकता है किसी ना किसी पर फैशला हो जाए इसके अलाबा अब बात करते हैं जद्यू की जद्यू ने तो अपना एक सिर्फिक्स कर रखा है असोग चोधरी के लिए क्योंकि असोग चोधरी मंत्री बन चुके हैं किसी भ उपाध्यक्ष के पद पर तैना थे इसके साथ ही पूर्व मलसी संजय सिंग गांधी का नाम आ रहा है फिर महस्वर यादव का नाम आ रहा है क्योंकि राजत चोर करके जद्यू में शामिल हुए थे और राजत में रहते ही बगावुती तेवर भी अपना थे उन्होंने कह था कि मैं नितिश कुमार को अपना नेता मानता हूं लालू यादव या तजस्वी यादव को नहीं महस्वर यादव को वहां से निकाला गया था जद्यू में शामिल हुए थे तो इनको जो है नितिश कुमार बना सकते हैं इसकी चर्चा चल रही है तो खुल मिलाकर करके नाम असुक चोदरी इंक्लूड कीजिए फिर ललन सराफ संजया सिंग गांधी महस्वर यादव है और इसमें एक डो नाम और आएंगे अब को कि राजपाल कोटे में दरसल खेल कला विज्ञान सिक्षा साहत या समाथ सेवा के छेतर से आने वाली लोगों को ही राजपाल मनुनीट करते हैं नोमिनेट करते हैं विज्ञान परिशत के लिए लेकिन परिशतिया अब बदल गई है ऐसा कुछ दिक्टा नहीं है जो सुची मुख मंतरी अपने हिसाब से टेक कर देते हैं राजपाल सायद उन पे मुहर लगा लेते हैं अब पति करने का दि कार तो है लेकिन ज्यादा कुछ फर्क पड़ता नहीं है तो कुल मिलागर के जदल्य और भाजपा के सुची हमने आपको बताई है यह संभावित नमों की सुची है जिने एमेलसी बना करके बेजा चार सकता है राजपाल कोटे के द्वारा नोमिनेट होंगे और इसके अला प्रवां का होना और बुद्धी जीवियों का होना ज़रूरी है तो इस बज़से ही इसमें बुद्धी जीवियों को ही भरा जाता है जो हमने आपको बिहार विधान परिशद्द का स्वरूप अले से जिसमें से 6 छो शिक्षक कोटा 3 असनातर कोटा होता है पढ़े लिके लोग ही जाते हैं असनाता कोटा में ग्रेजुएट लोग ही वोट करके चुनते हैं पढ़े लिखे लोगों को चुनते हैं तो कुल मिलाकर करके राजसभा हो चाहे बिधान परिशद हो वहां पर जो है बुद्धी जीवियों का यसदन कहा जाता है ताकि यहां पर के आम चु स्कास के लिए नए ने प्रावदान, ने निश्कीम, कानून, इस पर राय मस्विरा करें और कानून का रूप दें इन तमाम चीज़ों के लिए ही इन लोगों को चुना जाता है हलागि यह सियास्त है बिहार की सियास्त है यहां पर तमाम तरह की चीजें चलती रहती हैं दलों के बीच रार तक्रार का खेल चलता रहता है कौन कितने सीटों पर किसे कहा बेज़ेगा इसको लिकर के माथापत्यी गमाशार यह सिल्सिला कभी ठमता नहीं है तो ऐसे में निटिशकुमार के साथ बनाए गया है तो पांच की संभावना अभी भी तो विबाद वहां भी ठमा नहीं है तो ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में उस पांच सिटों को लेकर के बीजेपी प्रोडेशर बनाएगी क्योंकि बड़ी पार्टी है निटिशकुमार इस बार दिखेगा कि आने वाले दिनों में तस्वीरें ब्यार की सियासत किस और दिखाती है कैसा रंग होता है इन तमाव पर हमारी नजर बनी हुई है और राजपाल कोटे पर जो चुनाव होने हैं जो नमिनेशन नमिनेट किये जाएंगे राजपाल के द्वारा उस पर भी नजर है जो हमने संभावित सुची आपको बताई है हो सकता है इन सुची में से कई शाटे नाम जो है मुमकिन हो क्यों ये सुत्रों से भील रही जानकाडी के अधार पर है इन तमाम लोगों को बिहार बिधान परिशाद बैजा जाएगा और बिहार बिधान परिशाद में प्राइब प्राइब प्राइब